मद्रप्रदेश के सिधी से शुरू हुई कॉंग्रेस के आदिवासी स्वाभिमान यात्रा प्रदेश भर में भ्रमन करते हुए रविबार कुवाली राजपूर जुले के जौबच में पहुच वी है और डॉक्टर विक्रान भूरिया प्रदेश की भाजपा सरकार पर बरस्ते नज़रा है और कई गंभीर आरूप भी लगाए कंआ राऑत पर भाग सा इसे पक उला भाजा कि लिए 你 क्या गाग सतात पात्रा धारे कह शोच शच्य खुआं को, क्या हो, क्या हो, क्या हो इस डा नहीं हो, क्या हो, क्या हो, क्या हो ज एक्या हो क्यिंवा distillन। था उत मुष्माइ और लो एक Alesh र desktop उत end कर दो कर दो कर दोजार बीस मार्च के बाद से ऐसा लग रहा है कि भाजपा नेताओं में कॉंपटिशन चल रहा है कि जादा बड़ा अधियाचार आधिवाश्य के साथ कौन कर सकता है शुरुआत हुई थी निवाश्य कांड के साथ जिसमें भाजपा के युवा मोर्चा के एक नेता ने एक आधिवाशी परिवार को समीन ने गार दिया था उसके बाद सीधी कांड में जो दृश्य सामने आया था वो पूरे देश्ट देखा है पूरे विश्वन ने देखा है और एक भाजपा विधायव पतने जी ऐसी हरकत कर रहा है समझ के परे है कि आखिर भाजपा की क्या सोच हो गई है और उसके बाद हमने तीन देन पहले ही देखा जा सिंग्रॉली के विधायक के फुटर ने भी एक आधिवासी पर एक दोली मारी है और इसी समंद में कॉंग्रिस पार्टी ने तैक किया था कि हमारे युवा कॉंग्रिस के अधियक्ष और आधिवासी नेता बिकान भूरिया जी और हमारे आधिवासी प्रकोष के अधियक्ष रामूर बिकाम जी ने आधिवासी की आवाज को बुलंद करने के लिए सीडी से आधिवासी सुलिमान याता पारंग की थी उसमें हमारी महला नेतरी भी शामिल है चलना जी और भी अनेक हमारे आधिवास साथ मारे प्रभारी जीप्ति अगरवाल साथ दोनों जाबवा पहुंचेंगे और वहां पर प्यात्रा का समापन किया जाएगा जो एंकार और घमन भाजपा में आ गया है उसका ही परिणाम है जो आज सिती मद्यप्रदेश्ट बन गई है चाहे हमारे आदेवासी भाई और जाये हमारे अनसुचे जाती कि हमारे सातिगान हो आज कोई भी सुक्षित नहीं है मद्यप्रदेश में कहीना कहीं भाजपा के नेताओं में जो एक सत्ता का नशा उनके सिर पे चड़ गया है उसका ही परिज़ नाम है कि ऐसे हाद से मद्यप्रदेश में रहे हैं और यही क हम तीनों को कमलनाज जी ने निदेशित करा कि अब बस भौत हो गया है आपको जनता के बीच में उनकी लड़ाई लडने के लिए जाना पड़ेगा आपको उनके आसुप पोछने के लिए उनके साथ कंदे से कंदा मिला कर खड़े होना पड़ेगा और हम पिछले 19 जुलाई स लगातार निकले हैं आज हम चोपट में हैं और यहां से हम कल झाबवा जाएंगे जहां इसका एक भव्य समापन होगा जिसमें कमलनाज जी और सारे वरिष्ट नेतरदवर मौजूद रहेंगे और उद्देश ये है कि आदिवासियों के स्वाबीमान की लड़ाई पूरी ना आदिवासियों को सिख्षा मिल पारी है ना आदिवासियों को स्वासेभाह मिल पारी है तो ये सरकार हमारे साथ नहीं खड़ी है और पूरी ताकस हम गए हैं इस पार जबदस परिवर्त अने वाला है अदिवास definitive सीटे हैं उन में कम से कम 45 सीटे हम जीत कर आएंगे और जबदस्त काक्रोश है आधिवासी में क्योंकि यह जो बोलते हैं कि हम उनको फासी चड़ा देंगे फास्ट्रैक कोड कर कर आएंगे और कॉंग्रेस 150 सीटों के साथ जीत कर कमलाजी मुख्य मंत्री बहुंगे कि सर्थपुरा भवन में आग किस डिपार्टमेंट में लगी क्यों लगी क्योंकि चित्ता ट्राइबल डिपार्टमेंट का पैसा था इन्होंने भाजपा के लिए चंदा देंगे उनको पता कि अब अगर सरकार आई तो इनका पूरा भांड़ फोर हो जाएगा और सबसे बड़ी बात 200 मीटर दूर फायर स्टेशन था पर फायर को सत्पूरा भवर्ण पहुचने में पांच घंटे लग जाते हैं तो अपने अपने समझ में आता है कि ये लोग जो आग लगी न झाल